A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप चैनल का जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे ज़रूर विजिट करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी चैनल का जो जो वीडियो अपलोड होता है उसका नोटिफिकेशन उन तक पहुँच सके। तो ये जो है ये फॉर्म निकला हुआ है, ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की हम एक सीरीज़ चला रखा है जिसमें कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का फॉर्म निकलता है तो हम उससे रिलेटेड वीडियो जो है वो डालते हैं। तो उसी सीरीज़ में अगला जो lecture है इसमें गवर्नमेंट कॉलेज से निकला हुआ है, मेडिकल कॉलेज से पाली से यहाँ पे फॉर्म निकला हुआ है जिसमें आपको Librarian की वैकेंसी निकली हुई है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट है यहाँ पे पाँच आठ दो हज़ार इक्कीस। तो पाँच तारीख तक आप इसको फिल कर सकते हैं और इसको जमा कर सकते हैं। पाली में यहाँ पे इनका ऑफिस है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला है यहाँ पे पदों के नाम, फिर यहाँ पे कितने पद हैं और योग्यता क्या है। तो सेकंड में देखिए Assistant Librarian का जो है वैकेंसी निकला हुआ है। नंबर ऑफ वैकेंसी, पदों की संख्या की बात करें तो एक है और योग्यता में यहाँ पे bachelor in library science from a university establish in law in India, by law in India यहाँ पे होना चाहिए। बेसिकली यहाँ पे लाइब्रेरी असिस्टेंट का फॉर्म निकला है जिसमें पोस्ट जो है वो एक है और आपको इसमें सिम, सिंपली आपको bachelor of library and information science मांगा हुआ है, that is B L I S मांगा गया है। तो I think मुझे लगता है कि काफ़ी सारे लोगों ने बी एल I S कर रखा हो। हर साल बहुत सारे जो स्टूडेंट है वो बी एल I S करके निकलते हैं, चाहे वो IGNOU से हो, चाहे वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से हो या फिर किसी भी आ, संस्था से हो जो बी एल I S की कोर्स कराती है। तो तो आप सब इसके लिए एलिजिबल हैं। माना कि एक पोस्ट है बट उसमें भी इंटरव्यू के बेस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो आप इसके लिए ज़रूर अपना जो भी आवेदन है वो फिल करें। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोला गया है कि आपको आवेदन जो है वो आपको डाक के द्वारा भेज देना है, स्पीड पोस्ट द्वारा आप भेज सकते हैं। यहाँ पे प्रधानाचार्य एवं नियंत्रक राजकीय मेडिकल कॉलेज पाली, यहाँ पे आप इसको मतलब भेजना है। और जितने भी आपकी योग्यता वगैरह है, आपके पास अगर एक्सपीरियंस है, आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज है, सर्टिफिकेट है, आप वो सब अटैच कर देना और सबको सेल्फ अटैच करके एक एनवलप में डाल के आप इन इस एड्रेस पे आपको भेज देना है। तो इससे आपको पूरा मतलब चीज़ें जो हैं वहाँ पे जाके जब सिलेक्शन होगा तो उनको ईजी हो जाएगा चयन करने में कि हाँ आपके पास क्या क्या एक्सपीरियंस है। साथ में ही आपको ये फॉर्म जो है इसको भी फिल कर देना है, जिसमें आवेदकर्ता का नाम आ जाएगा, पिता का नाम आ जाएगा, जन्म तिथि आ जाएगी, आधार कार्ड संख्या, पता यहाँ पे मतलब आपका जो एड्रेस है, पद, किस पद के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, योग्य यौगिक मतलब आपका शिक्षा के जो स्तर की बात करें तो वो है, और अनुभव मतलब आपका एक्सपीरियंस कोई है या नहीं है। तो लाइब्रेरी साइंस का यहाँ पे तकनीकी योग्यता में आपको यहाँ पे आ जाएगा, लाइब्रेरी साइंस आपने कर रखा है तो वो, और लास्ट में यहाँ पे आप अपना हस्ताक्षर कर देना है, नाम और डेट लिख के इसको भेज देना है जो आप हमने आपको एड्रेस ऊपर बताया था उस पर। इसके साथ ही मतलब आपका पूरा डॉक्यूमेंट वगैरह आ जाएगा। तो ये पूरा फॉर्म था जो जो कि आप आ, मतलब बहुत ही मिनिमल क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगा गया है। एक पोस्ट देके आप ये ना सोचें कि आपको मतलब नहीं मिलेगा, क्योंकि एक एक करके ही लोग यहाँ पे जॉब पा रहे हैं। आप एक एक करके मतलब बहुत सारा का वेट करेंगे तो वेट करते ही रह जाएंगे। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसके लिए ज़रूर ज़रूर फिल करें। हाँ, एक है तो ऐसा है कि जो पास में रहते हैं वो स्टूडेंट ज़्यादा इसमें मतलब प्रेफर करें, क्योंकि उनको ज़्यादा एक्सपेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और क्योंकि पैंडमिक है तो आप आ जाना नहीं, आए जाएँ एक पोस्ट के लिए तो ये भी थोड़ी दिक्कत की बात है। तो वही है कि जो स्टूडेंट पास के हैं तो वो लोग ज़रूर फिल करें इन फॉर्म को। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, अगर आपको कोई भी आ, मतलब इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इनका जो वेबसाइट है उसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। तो धन्यवाद, मिलते हैं आपको आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।